हेलो फ्रेंड्स, तो आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Sudo Power पे। और इस एपिसोड के अंदर हम लोग सीखने वाले हैं लिस्ट। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी आप देख सकते हो कि मैंने इसके अंदर थोड़ा सा थीम चेंज किया है। तो फ्रेंड मैंने अभी आप बोल सकते हो कि मैंने पाइथन का पार्ट टू मैंने स्टार्ट किया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो पिछले जो एपिसोड थे वो हम लोगों ने पाइथन के अंदर जो जितनी भी सारी बेसिक चीज़ें थी वो हम लोगों ने देख लिया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी हम लोग थोड़ा लेवल अप करने वाले और इस एपिसोड से यहाँ से हम लोग इन शॉर्ट पार्ट टू चालू करने वाले Python3। इसके अंदर हम लोग थोड़े एडवांस टॉपिक इन शॉर्ट देखने वाले। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस एपिसोड के अंदर हम लोग देखने वाले हैं लिस्ट। ठीक है फ्रेंड्स, तो लिस्ट क्या है, कैसे हम लोग यूज़ करते हैं, तो ये सब मैं आपको इस एपिसोड के अंदर सिखाने वाला हूँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहला क्वेश्चन कि what is list. ठीक है फ्रेंड्स, तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो it is also a data type, it store multiple values in it. ठीक है फ्रेंड्स, तो ये सिंपल डेटा टाइप ही है। जैसे हम लोग इंटीजर के अंदर नंबर स्टोर करते हैं, स्ट्रिंग के अंदर हम लोग नाम वगैरह स्टोर करते हैं, उसी तरीके से लिस्ट भी एक डेटा टाइप है, लेकिन इसके अंदर हम लोग अलग-अलग वैल्यू हम लोग स्टोर कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। जैसे ये सिंपल सा वेरिएबल है, इसके अंदर यहाँ पे आपको यूज़ करना है स्क्वायर ब्रैकेट। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखना आपको अभी यूज़ करना है लिस्ट के केस में आपको यूज़ करना है स्क्वायर ब्रैकेट, या फिर आप इसको array ब्रैकेट भी बोल सकते हो। तो फ्रेंड इस तरीके से आपको स्क्वायर ब्रैकेट ओपन करना है, फिर क्लोज करना है। उसके बाद इसके अंदर आप जो चाहे वो वैल्यू आप डाल सकते हो। जैसे मैंने फ़िलहाल इसके अंदर खाली स्ट्रिंग डाले हुआ है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो डेल कोमा करके फिर डबल कोट में लिनोवो, फिर कोमा करके मैक, फिर यहाँ पे एच पी, उसके बाद कोमा करके वन टू थ्री भी मैं इसके अंदर लिख सकता हूँ। उसके बाद अगर आप उसका Type चेक करोगे, ये वेरिएबल का अगर आप Type चेक करोगे तो आपको कुछ इस तरीके से आउटपुट के अंदर आएगा। मतलब ये सिंपल सा Type ही है, इसके अंदर कुछ भी रॉकेट साइंस नहीं, इतना है कि हम लोग इसके अंदर मल्टीपल वैल्यू हम लोग एक साथ स्टोर कर सकते हैं। तो पिछले अगर प्रोग्राम देखे होगे आपने तो उसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, जैसे कोई वेरिएबल होता है उसके अंदर हम लोग एक टाइम पे एक ही वैल्यू हम लोग स्टोर कर सकते थे। लेकिन ऐसे programming के अंदर बहुत सारी कंडीशन आएंगी जहाँ पे हम लोग को एक ही वेरिएबल के अंदर कुछ इस तरीके से मल्टीपल वैल्यूज हम लोग को स्टोर करने की ज़रूरत पड़ती है। जैसे आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो तो उसके अंदर आप एक एक product add to cart, add to cart, add to cart करोगे तो जितने भी प्रोडक्ट आपने एड टू कार्ट किए होंगे तो वो आपके कार्ट के अंदर ऐड हो जाता है। तो उसके अंदर आपके क्या हो गए तो मल्टीपल प्रोडक्ट्स होंगे। तो एक ही चीज़ के इस तरीके से जो कलेक्शन बनता है तो उस कलेक्शन के केस में हम लोग यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से लिस्ट। ठीक है फ्रेंड्स, तो मतलब एक ही वेरिएबल के अंदर मल्टीपल डेटा हम लोग को उस केस के अंदर स्टोर करना होता है। तो फ्रेंड, आप में से ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो एक्सपीरियंस है, जिन्होंने ऑलरेडी कोई दूसरी programming लैंग्वेज के अंदर काम किया, तो उनको यहाँ पे एक कंफ्यूजन हो रहा होगा कि इसको मैं इसको array क्यों नहीं बोल रहा हूँ, इसको मैं लिस्ट क्यों बोल रहा हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो पाइथन के अंदर थोड़ा सा सीन अलग है। इसके अंदर लिस्ट और array ऐसे दो अलग अलग Type है। जो बिगिनर लोग हैं उनको खास करके अभी टेंशन लेने का कुछ काम नहीं है, लेकिन जो एक्सपीरियंस लोग हैं उनको खास करके यहाँ पे कंफ्यूजन हो रहा होगा, तो उनके लिए मैं बता देता हूँ कि पाइथन के अंदर लिस्ट और array ऐसे दो अलग अलग Type होते हैं। तो आप लिस्ट कुछ इस तरीके से डिफाइन कर सकते हो जिसके अंदर आप जो चाहो वो वैल्यू आप स्टोर कर सकते हो। लेकिन पाइथन के अंदर और एक चीज़ आता है, मतलब जिसको बोलते हैं हम लोग array, मतलब जिसको array मॉडल बोलते हैं। तो अगर आपको एक स्पेसिफिक वैल्यू अगर आपको स्टोर करना है, जैसे मैंने आप यहाँ पे देख सकते हो, अगर आपको पाइथन के अंदर स्पेसिफिकली आपको अगर array डिफाइन करना है तो आपको array मॉडल यूज़ करना पड़ेगा, मतलब आप बोल सकते हो array लाइब्रेरी आपको यूज़ करना पड़ेगा और इसके अंदर आप डिफाइन कर सकते हो Type. ठीक है फ्रेंड्स, तो मैंने जैसे यहाँ पे Type डिफाइन किया है यू मतलब कैरेक्टर, मतलब इसके अंदर आप स्ट्रिंग स्टोर कर सकते हो। अगर मैं यहाँ पे आई लिखता हूँ तो इसके अंदर मुझे खाली इंटीजर ही स्टोर करने देगा। कौन? पाइथन। किसके अंदर? जब आप array मॉडल का यूज़ करोगे तब। लेकिन लिस्ट के केस में ऐसा नहीं है, लिस्ट के अंदर आप जो चाहो वैल्यू आप स्टोर कर सकते हो। तो ये एक मेन डिफरेंस है पाइथन के अंदर, खास करके जो एक्सपीरियंस लोग हैं उनको खास करके कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, इसलिए मैंने स्टार्टिंग में ही क्लियर कर दिया। तो फ्रेंड, अभी जो बिगिनर है उनको लिए उनके लिए मैं बता दूं, तो अगर जो दूसरे programming लैंग्वेज है जैसे जावा है, फिर जावास्क्रिप्ट है, पीएचपी है, उसके अंदर क्या होता है तो कुछ इस तरीके से हम लोग array डिफाइन करते हैं। लेकिन पाइथन के अंदर उन्होंने इसको स्पेसिफिकली नाम दिया है लिस्ट। ठीक है फ्रेंड्स, तो जो प्रोफेशनली जो पाइथन के अंदर काम करते हैं वो जब भी वर्ड जो यूज़ करते हैं, अगर मतलब उन्होंने अगर वर्ड यूज़ किया है कि आपको array डिफाइन करना है, तो जनरली जो डेवलपर होते हैं वो लिस्ट का ही यूज़ करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो जनरली क्या यूज़ करते हैं पाइथन डेवलपर array के लिए, इन शॉर्ट वो लोग लिस्ट ही यूज़ करते हैं, array जनरली कोई यूज़ नहीं करता है। तो फ्रेंड ये छोटा सा डिफरेंस है, तो इसमें बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो पाइथन के अंदर दो अलग Type है, लिस्ट अलग होता है, array अलग होता है। लेकिन जो जनरल programming टर्म है जिसके अंदर हम लोग मल्टीपल वैल्यू अगर कुछ इस तरीके से स्टोर करते हैं तो इसको हम लोग array ही बोलते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो फिलहाल पाइथन के अंदर इसको उन्होंने अलग से नाम दिया है लिस्ट, इसलिए मैं इसको लिस्ट ही बोलूँगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसके अंदर और एक डिफरेंस है लिस्ट के और array के अंदर, मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको इंटरव्यू के अंदर भी आप जाओगे तो वहाँ पे खास करके आपको हेल्प करेगा।
तो मैंने जैसे बोला कि लिस्ट के अंदर आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे नंबर स्टोर किया है, फिर स्ट्रिंग, फिर नंबर, फिर स्ट्रिंग, मतलब कुछ भी चाहो आप स्टोर कर सकते हो। लेकिन array के अंदर आपको यहाँ पे डिफाइन करना होता है Type, तो वही Type का वैल्यू आप इसके अंदर स्टोर कर सकते हो। उसके बाद जो दूसरा डिफरेंस है, good to use for shorter sequence of data, मतलब आपका जो डेटा डेटा है वो अगर छोटा सा होगा तो उस केस में आप List यूज़ कर सकते हो। अगर आपका डेटा बड़ा है जिसके अंदर मतलब हज़ारों रिकॉर्ड आ रहे होंगे तो उस केस में आप स्पेसिफिकली array यूज़ कर सकते हो। तो इसके अंदर एक डिसएडवांटेज है List के अंदर। इसके अंदर क्या होता है तो ये थोड़ा जो मेमोरी होता है आपका रैम जो होता है वो थोड़ा ज़्यादा कंज्यूम करता है और जो array है वो थोड़ा कम कंज्यूम करता है, क्योंकि इसके अंदर हम लोगों ने डिफाइन किया होता है Type, तो उसी Type का डेटा स्टोर होता है तो वो फटाफट स्टोर होता है और फास्टली हम लोग उसको एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये छोटा सा डिफरेंस है जो आपको पता होना चाहिए और इंटरव्यू के अंदर भी आपको खास करके पूछा जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड हम लोग फिर से अभी आ जाते हैं खाली List. अभी हम लोग इस एपिसोड के अंदर खाली देख रहे हैं List. ठीक है फ्रेंड्स, तो List के अंदर आपने अभी देखा कि हम लोग कुछ इस तरीके से कोमा करके फिर इसके अंदर जो चाहे वो वैल्यू हम लोग यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर स्टोर कर सकते हैं। तो फ्रेंड इसके अंदर जो भी डेटा स्टोर होता है, अभी इसको अगर आपको एक्सेस करना होगा, जैसे आपको लेनोवो खाली प्रिंट करना है या फिर आपको मैक खाली प्रिंट करना है या फिर आपको ये जो डेटा है इसके साथ कुछ इन शॉर्ट ऑपरेशन करना है, तो वो ऑपरेशन आप कैसे करोगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगर आपने मेरा स्ट्रिंग वाला एपिसोड देखा होगा तो उसके अंदर हम लोग कुछ इस तरीके से ब्रैकेट यूज़ कर सकते थे स्ट्रिंग के अंदर भी जो सब स्ट्रिंग करता था, तो उसके अंदर भी अगर आपको फर्स्ट कैरेक्टर अगर चाहिए होता है तो हम लोग क्या करते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट उसके अंदर जीरो पास करते हैं इंडेक्स, तो फर्स्ट कैरेक्टर दे देता है। तो फ्रेंड उसी तरीके से सेम लॉजिक इसके अंदर भी है। तो ये जो फर्स्ट एलिमेंट है उसका जो पोजीशन होता है वो होता है जीरो। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगर आपने मेरे पिछले एपिसोड देखे होंगे तो ऑलमोस्ट हर एक एपिसोड के अंदर मैंने बताया कि programming के अंदर हमेशा जो एलिमेंट जो होता है उसकी पोजीशन हमेशा स्टार्ट होती है जीरो से। ठीक है फ्रेंड्स, तो फर्स्ट पोजीशन जो होता है वो हमेशा होता है जीरो, तो इसको आप वन से स्टार्ट नहीं कर सकते। ठीक है फ्रेंड्स, programming के अंदर खास करके मतलब पाइथन के अंदर या फिर कोई भी दूसरी programming देख लो देख लो तो उसके अंदर जो इंडेक्स होता है, array का इंडेक्स, List का इंडेक्स, कोई भी एलिमेंट का इंडेक्स हमेशा जीरो से ही स्टार्ट होता है। तो मार्केट के अंदर ऐसे बाय चांस दो तीन लैंग्वेज है जिसके अंदर वो वन से स्टार्ट होता है, लेकिन मोस्टली सभी programming लैंग्वेज के अंदर array जो स्टार्ट होता है, मतलब जो भी पोजीशन इंडेक्स जो स्टार्ट होता है, फर्स्ट एलिमेंट की जो पोजीशन होता है वो हमेशा स्टार्ट होता है जीरो से। ठीक है फ्रेंड्स, ये सिंपल जो खास करके बिगिनर लोग हैं उनको याद रखना है। तो जो फर्स्ट एलिमेंट होता है वो उसकी जो पोजीशन होता है वो हमेशा स्टार्ट होती है ज़ीरो से। उसके बाद ज़ीरो से स्टार्ट होता है, उसके बाद जो सेकंड एलिमेंट होगा उसका वन पोजीशन, फिर टू पोजीशन, फिर थ्री पोजीशन, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से आ, जो लिस्ट है उसको आप एक्सेस कर सकते हो। और मैं बीच बीच में इसको array बोल दूंगा तो आप थोड़ा समझ लेना, क्योंकि जनरली हम लोग ये जो Type होता है उसको हम लोग array ही बोलते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो अगर आपको खाली डेल प्रिंट करना है तो मैं कुछ इस तरीके से लिख सकता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आपका जो भी वेरिएबल होगा वो वेरिएबल का नाम, उसके बाद यहाँ पे ब्रैकेट ओपन क्लोज करो, स्क्वायर ब्रैकेट या फिर आप array ब्रैकेट भी जिसको बोल सकते हो। तो यहाँ पे मैंने इंडेक्स पास किया है खाली ज़ीरो, ठीक है फ्रेंड्स। तो ज़ीरो पास करूँगा तो फिर हमारा पाइथन यहाँ पे देखने जाएगा और ज़ीरो पोजीशन पे जो भी वैल्यू होगा वो सिंपल यहाँ पे प्रिंट कर देगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे जो इंडेक्स है वो पास किया है टू, तो फिर पाइथन यहाँ पे ढूंढने जाएगा, देखने जाएगा, तो इसके अंदर यहाँ पे मिल गया उसको सेकंड पोजीशन और सेकंड इंडेक्स आप इसको बोल सकते हो, ठीक है फ्रेंड। इसको इंडेक्स बोलो, पोजीशन मत बोलो, ठीक है। तो सेकंड इंडेक्स पे अभी उसको क्या वैल्यू मिले, एचपी, तो वो एचपी प्रिंट कर देगा। उसी तरीके से जो भी आप इंडेक्स यहाँ पे पास करोगे तो वो पर्टिकुलर वैल्यू वो यहाँ पे प्रिंट कर देगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो कुछ इस तरीके से आप array को एक्सेस कर सकते हो। तो फ्रेंड अभी आ जाओ आप वी एस कोड के अंदर। तो अभी हम लोग इसके अंदर थोड़ा Practice कर लेते हैं और इसके अंदर मैं डेटा डालता हूँ, जैसे यहाँ पे डेल, उसके बाद एचपी, और आपको डेमो दिखाने के लिए मैं यहाँ पे नंबर भी डाल देता हूँ। उसी के साथ फ्रेंड आप यहाँ पे बुलियन भी स्टोर कर सकते हो, मतलब कोई भी वैल्यू आप इसके अंदर इंसर्ट स्टोर कर सकते हो। इसके बाद मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मैक, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी हम लोग प्रिंट करके देख लेते हैं। अभी मैं लिखता हूँ यहाँ पे लैपटॉप और यहाँ पे मैं इंडेक्स पास कर रहा हूँ, मैं पास करता हूँ इंडेक्स वन। तो फ्रेंड अभी सोचो कि यहाँ पे आउटपुट के अंदर क्या आएगा। तो सिंपल है, यहाँ पे मैंने इंडेक्स पास किया वन, तो इंडेक्स चालू होता है जीरो से, तो डेल तो प्रिंट होगा नहीं। उसके बाद जो इंडेक्स वन है वहाँ पे जाएगा, मतलब जो सेकंड एलिमेंट है वहाँ पे जाएगा, तो उसको मिलेगा एच पी, तो एच पी वो आउटपुट के अंदर हम लोग को मिलना चाहिए। तो हम लोग इसको पहले रन करके देख लेते हैं। तो फ्रेंड अभी आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे पाइथन मुझे बोल रहा है कि इनवैलिड सिंटेक्स, क्योंकि यहाँ पे कोमा मैंने एक्स्ट्रा दे दिया है, तो इसको मैं निकाल देता हूँ और फिर से हम लोग रन करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग को मिल गया एच पी, ठीक है फ्रेंड्स। तो उसी तरीके से मैं यहाँ पे जो भी इंडेक्स पास करूँगा और वो इंडेक्स पे जो भी वैल्यू होगा वो हम लोग को वो सिंपल रिटर्न करेगा, मतलब हम लोग इन शॉर्ट उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो zero one two three फोर। ठीक है फ्रेंड्स, तो आउटपुट के अंदर हम लोग को अभी मिलना चाहिए ट्रू। तो मैं फिर से रन करता हूँ तो यहाँ पे आ गया ट्रू। ठीक है फ्रेंड्स, तो एकदम सिंपल है, इसके अंदर कुछ भी रॉकेट साइंस नहीं है, कुछ भी मतलब ऐसा बड़ी चीज़ नहीं है। एक सिंपल सा वेरिएबल है, उसके अंदर स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर हम लोग मल्टीपल वैल्यू स्टोर कर सकते हैं और वो वैल्यू को एक्सेस करना होगा तो हम लोग कुछ इस तरीके से उसके अंदर इंडेक्स पास करके हम लोग उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो फ्रेंड कुछ इस तरीके से हम लोग इंडेक्स पास करके array को एक्सेस कर सकते हैं। उसी तरीके से अगर हम लोग को सारे के सारे एलिमेंट मतलब जो भी लिस्ट के जो एलिमेंट है वो अगर हम लोग को सारे एक साथ एक्सेस करने हैं यूजिंग फॉर लूप, तो हम लोग कैसे करेंगे। तो फ्रेंड फॉर लूप के भी यहाँ पे दो अलग-अलग सिंटेक्स हम लोग यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर आपको फॉर तो लिखना ही है क्योंकि फॉर लूप है, फिर यहाँ पे वेरिएबल डिफाइन करना है, इन डिफाइन करना है। तो ये जो तीन चीज़ें हैं ये नॉर्मल है जो हम लोगों ने पिछले प्रोग्राम के अंदर बहुत बार देखा था, लेकिन यहाँ पे मैं रेंज फंक्शन यूज़ नहीं कर रहा हूँ और इसके अंदर जो हमारा array वेरिएबल होगा वही मैंने डायरेक्टली यहाँ पे लिखा हुआ है। तो फ्रेंड ये अभी फॉर लूप क्या करेगा, तो ये ऑटोमेटिकली पाइथन अभी उसका काम कर लेता है। मतलब इसमें से हर एक टाइम क्या करेगा, एक एक एलिमेंट यहाँ से निकलेगा और पी के अंदर सिंपल स्टोर होगा। तो फर्स्ट टाइम पी के अंदर स्टोर होगा हंड्रेड, तो यहाँ पे हंड्रेड प्रिंट हो जाएगा। उसके बाद दूसरी टाइम जब लूप चलेगी तो यहाँ पे कंट्रोल आएगा, तो हंड्रेड तो ऑलरेडी असाइन हो गया था, तो अभी टू हंड्रेड उसके अंदर असाइन होगा, फिर यहाँ पे टू हंड्रेड प्रिंट हो जाएगा, उसके बाद थ्री हंड्रेड इसके अंदर असाइन होगा, फिर वो भी प्रिंट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसके अंदर भी कुछ भी ऐसे रॉकेट साइंस नहीं है, एकदम सिंपल सा प्रोग्राम है जिसके अंदर हम लोग को array की एक एक वैल्यू हम लोग कुछ इस तरीके से एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये मेन मेथड है, मतलब एकदम स्वीट सिंपल सी मेथड है जिसके अंदर हम लोग लिस्ट जो है वो हम लोग एक्सेस कर सकते हैं। ये दूसरी मेथड जो है वो जनरली कोई यूज़ नहीं करता है, लेकिन इस तरीके से भी आप कर सकते हो, तो मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके अंदर हम लोग जैसे मैंने अभी आपको दिखाया कि ये जो एक एक एलिमेंट हम लोग को एक्सेस करना होता है, तो हम लोग इसके अंदर प्राइसेस ऑफ जीरो वन टू इस तरीके से हम लोग इंडेक्स भी पास कर सकते हैं। तो वही लॉजिक यहाँ पे लिखा हुआ है। तो यहाँ पे रेंज फंक्शन यूज़ किया है, जीरो से लेके ये जो प्राइस होगा, जो array होगा उसके अंदर कितने एलिमेंट है, तो एक दो तीन एलिमेंट है, तो उसकी साइज हम लोग फाइंड कर सकते हैं यूजिंग लेन फंक्शन। उसके बाद इंडेक्स के अंदर जीरो फिर वन फिर टू इस तरीके से एक एक वैल्यू स्टोर होगा। तो यहाँ पे prices of zero one two कुछ इस तरीके से हम लोग एक्सेस कर सकते हैं। तो फ्रेंड फिर से आ जाओ वी एस कोड के अंदर। अभी ये जो लैपटॉप वाला जो array है उसी को हम लोग प्रिंट करते हैं यूजिंग फॉर लूप। तो फ्रेंड मैंने जैसे बोला जो फर्स्ट वाला जो सिंटेक्स है वो स्वीट सिंपल सा सिंटेक्स है, वही आप यूज़ करो तो काफ़ी इजी रहेगा। तो ये क्या करेगा, ऑटोमेटिकली इसमें से एक एक एलिमेंट इसके अंदर स्टोर करता है, फिर फॉर लूप एग्जीक्यूट होगा, उसके बाद हम लोगों ने जो भी लॉजिक लिखा होगा इन शॉर्ट वो एग्जीक्यूट होता है। उसके बाद दूसरे बार जब भी आपकी लूप घूमेगी तो पहला वाला एलिमेंट तो हो गया, अभी जो दूसरा वाला एलिमेंट है वो इसके अंदर स्टोर होगा, फिर एच पी प्रिंट हो जाएगा, फिर से लूप चलेगी तीसरी बार, तीसरी बार वन स्टोर होगा, फिर वन प्रिंट हो जाएगा, फिर टू थ्री, इस तरीके से मतलब जो भी आपके लिस्ट के अंदर जो भी वैल्यू होगा वो सिंपल एक एक बार इसके अंदर स्टोर होगा और उसको आप प्रोसेस कर सकते हो। तो इसको हम लोग फिर से रन करके देख लेते हैं। तो फ्रेंड अभी आप यहाँ पे देख सकते हो डेल स्टोर हुआ, डेल प्रिंट हो गया, फिर एच पी स्टोर हुआ, लैब के अंदर एच पी प्रिंट हो गया, उसके बाद वन टू थ्री इस तरीके से चलता जाता है। अभी हम लोग उसका जो दूसरा मेथड है वो मेथड हम लोग देख लेते हैं फॉर लैब इन। अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ रेंज फंक्शन। तो फ्रेंड इसके अंदर हम लोग को स्टार्ट करना है जीरो से, क्योंकि हम लोग को अभी इंडेक्स हम लोग पास करने वाले हैं और ये लाइन के अंदर मैं पास कर देता हूँ लैपटॉप। तो फ्रेंड अभी मैं क्या करता हूँ, तो यहाँ पे जो पहले जो लैब की वैल्यू है वो हम लोग प्रिंट करके देखते तो आपको आइडिया आएगा कि इन शॉर्ट ये लैब के अंदर क्या जा रहा है। तो यहाँ पे और एक प्रिंट में ले लेता हूँ और यहाँ पे कुछ लाइन डाल देता हूँ तो आपको डिफरेंस तुरंत पता चलेगा। तो फ्रेंड हमारे प्रोग्राम के अंदर कुछ प्रॉब्लम हो गया है, तो इनवैलिड सिंटेक्स, तो आप यहाँ पे देख सकते हो फॉर लूप के बाद हम लोग को लास्ट में कॉलन लिखना होता है, तो वो मैं भूल गया था। तो फ्रेंड आप खुद Practice करोगे तो आपको भी कुछ इस तरीके से प्रॉब्लम आप फेस करोगे और उसको आप सॉल्व करोगे तो इस तरीके से आपकी खुद की programming भी इम्प्रूव होगा, लेकिन उसके लिए आपको करना पड़ेगा Practice. ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं जैसे बोलता हूँ कि अगर आप मेरा एपिसोड एक बार देख रहे हो तो एटलीस्ट आपको 10 या 20 बार उसकी आपको Practice करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो Practice करोगे तभी आपको पता चलेगा कि कौन सा टूल किस तरीके से काम कर रहा है। तो फिलहाल इसको सेव करते हैं, इसको मैं क्लियर कर देता हूँ, फिर से रन करते हैं। तो फ्रेंड अभी आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे ऊपर वाली लूप तो डायरेक्ट वैल्यू प्रिंट कर रहा है, क्योंकि मैंने जैसे बोला कि इसके अंदर डायरेक्टली एक एक वैल्यू यहाँ से निकल के इसके अंदर स्टोर होगा, तो डायरेक्टली वैल्यू हम लोग को मिल रहा है। लेकिन जो दूसरी वाली लूप है इसके अंदर मैंने यूज़ किया रेंज फंक्शन। तो रेंज फंक्शन हमेशा क्या रिटर्न करता है, नंबर। तो स्टार्टिंग जो भी नंबर होगा वहाँ से स्टार्ट करता है और एंड तक जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो एंड हम लोगों ने क्या दिया है, इन शॉर्ट डायनामिक, मतलब लेन फंक्शन का यूज़ करके हम लोगों ने ये जो Array है उसकी साइज हम लोगों ने फाइंड किया। तो लेन फंक्शन इन शॉर्ट क्या रिटर्न करेगा, तो इसके अंदर जितने भी एलिमेंट हो गए तो कुल एलिमेंट है इसके अंदर छः, तो वो छः रिटर्न करेगा। इन शॉर्ट जीरो से लेके छः तक जाएगा। तो रेंज फंक्शन तो मतलब जो लास्ट एलिमेंट है वहाँ तक जाता नहीं, तो वो फाइव तक ही जाता है। तो यहाँ पे जीरो से लेके फाइव यहाँ पे प्रिंट हो रहा है, लेकिन हम लोग को तो ये वैल्यू चाहिए। तो यहाँ पे सिंपल मैं क्या करता हूँ, तो यहाँ पे हमारा जो Array है, सॉरी जो लिस्ट है वो वेरिएबल का नाम और यहाँ पे हम लोग को इंडेक्स पास करना है। तो इंडेक्स किसके अंदर है, तो इंडेक्स हम लोग ये जो लैब वेरिएबल है इसके अंदर तो हम लोग स्टोर कर ही रहे। तो एक्चुअली मैं इसको रीनेम कर देता हूँ तो कुछ जो अंडरस्टैंडिंग है वो ज़्यादा हो जाएगी, मतलब समझने के लिए इजी रहेगा, क्योंकि इसके अंदर स्टोर हो रही है इंडेक्स, इसके अंदर वैल्यू स्टोर नहीं हो रहा है। रेंज फंक्शन एक एक वैल्यू मतलब जो नंबर है वो नंबर इसके अंदर स्टोर कर रहा है, तो वही नंबर हम लोग यहाँ पे पास कर रहे हैं किसके अंदर, array के अंदर। तो उसको हम लोग अभी बोलेंगे इंडेक्स। तो अभी हम लोग फिर से रन करते हैं। तो फ्रेंड अभी आप यहाँ पे देख सकते हो तो इंडेक्स यहाँ पे प्रिंट हो रहा है zero one two three four five. उसके बाद यहाँ पे कोमा करके मैंने यहाँ पे लिखा है हमारा लिस्ट वेरिएबल का नाम और उसके अंदर मैंने सिंपल इंडेक्स पास कर दिया। ठीक है फ्रेंड्स, तो इंडेक्स के अंदर जो भी वैल्यू आएगा वो इंडेक्स यहाँ पे पास होगा और वो पोजीशन पे वो ढूँढने जाएगा, उसके बाद वो सिंपल उसको प्रिंट कर देगा। तो फ्रेंड अभी आपको क्या करना है, तो मैंने जो भी ये छोटे-छोटे प्रोग्राम करवाए उसकी आपको Practice करना है। उसी के साथ आपको थोड़े और ज़्यादा प्रोग्राम की Practice करना है। जैसे आपको आ, नंबर का array लेना है, और सॉरी हम लोग इसको अभी लिस्ट बोलेंगे, तो नंबर का लिस्ट लेना है। तो ये जो array है इसके अंदर जितने भी नंबर होंगे उसको आपको क्या करना है, तो उसका आपको सिंपल एडिशन परफॉर्म करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से array के अंदर जितने भी सारे ऑपरेशन है, जैसे आ, अगर आपका जो array है उसके अंदर नंबर होगा तो उसके अंदर जो बड़ा नंबर है सबसे बड़ा नंबर कौन सा है वो आप प्रिंट करो। उसके बाद दूसरा प्रोग्राम बनाओ जिसके अंदर सबसे जो छोटा नंबर है वो आप प्रिंट करो। ठीक है फ्रेंड्स, उसके साथ जैसे array के अंदर जैसे जो नंबर है वो पैलिंड्रोम है कि नहीं वो चेक करो। अगर उसके अंदर अगर आपने स्ट्रिंग स्टोर किया होगा तो array के अंदर कितने ऐसे स्ट्रिंग है जो पैलिंड्रोम है वही खाली प्रिंट करो। तो इस तरीके से जो हम लोगों ने पिछले प्रोग्राम किए इसके अंदर आप इनपुट ले रहे थे तो वही वैल्यू आपको array के अंदर रखना है और उसके अंदर जितने भी हम लोगों ने छोटे-छोटे प्रोग्राम किए वही प्रोग्राम आपको सिंपल array के साथ करना है। तो फ्रेंड फिलहाल के लिए इस एपिसोड में इतना ही। और फ्रेंड अगर आप मेरे ट्यूटोरियल देख रहे हो तो उसी के साथ साथ आपको मुझे इंस्टाग्राम पे भी ज़रूर ज़रूर फॉलो करना है। तो फ्रेंड मेरा इंस्टाग्राम का जो अकाउंट है Sudo Power, तो मेरे हिसाब से खाली कोडिंग से फ्रेंड आपका इसमें software development के अंदर आपका ग्रोथ नहीं होगा। कोडिंग के साथ साथ आपको बहुत सारी चीज़ें जो है आपको पता होनी चाहिए। तो software development के रिलेटेड जो भी एक्स्ट्रा जो टॉपिक होते हैं जो मैं वीडियो के अंदर तो आपको नहीं बता सकता क्योंकि वो छोटे-छोटे टॉपिक होते हैं, तो वो मैं इंस्टाग्राम पे शेयर करता हूँ। तो इसलिए आपको मुझे इंस्टाग्राम पे भी ज़रूर ज़रूर फॉलो करना है। वहाँ पे जो कंटेंट डालता हूँ मैं वो आपको ज़रूर ज़रूर हेल्प करेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसलिए आपको मुझे इंस्टाग्राम पे भी ज़रूर ज़रूर फॉलो करना है। तो फ्रेंड फिलहाल के लिए इस एपिसोड में इतना ही। तो फ्रेंड मैं जैसे बोलता हूँ कि अगर आप वीडियो देख रहे हो, एक बार देख रहे हो तो एटलीस्ट आपको 10-20 बार मतलब जब तक आप उसके अंदर परफेक्ट नहीं हो जाते तो तब तक आपको उसके अंदर Practice करना है। मतलब आपको जब तक पूरा समझ में नहीं आ जाए तब तक आपको इन शॉर्ट Practice करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो फिलहाल के लिए इस एपिसोड में इतना ही। Thank you.